एक तरफ जहां पूरा देश कोरोना के संकट से गुजर रहा है तो दूसरी तरफ सरकार और समाज से भी लोगों की मदद पहुचाने के लिए दीन रात एक किये हुए हैं लेकिन कुछ लोग ऐसे भी हैं जो सरकार के सपनों को पलीता लगाने परतुले हुए हैं हम बात कर रहे हैं बकसर जिले के केसर प्रखंड के प्रखंड विकास पताधिकारी प्रभातर रंजन की प्रखंड विकास पताधिकारी का एक वीडियो इन दिनों सोसल मीडिया पर काफितेजी से वायरल हो रहा है जिसमें अपनी समस्याओं को रख रहे कुरेंटाइन सेंटर में मौजूद लोगों पर वो अपना रौब जाड़ते नजर आ रहे हैं बताया जा रहा है कि वीडियो सहब को कुरेंटाइन सेंटर का मुएना करने के थे तब ही वहाँ मौझूद कॉरेंटाइन लोगों ने अपनी समस्याइं बताना सुरू किया लोगों की समस्याइ सुनकर वीडियो साहब भड़क गए और कहने लगे कि जब उपर से या पूरती ही नहीं है तो मैं कम्प्लेन किसे करूँगा कॉरेंटाइन सेंटर पर समस्याओं से जूच रहे जब लोगों ने इस बावत मीडिया को बुलाने की बात की तो वीडियो साहब का गुस्सा सातवे आसमान पर चड़ गया उन्होंने कह दिया कि मीडिया को कॉरेंटाइन सेंटर में आने की इजाज़त नहीं है और अगर मीडिया यहाँ या भी जाती है तो उनका हाथ पर तोड़ देंगे इतना ही नहीं किसी भी कीमत पर वह मीडिया को घुशने नहीं देंगे और लाठी डंडे से मार कर उन्हें भागा देंगे दर असल अपनी समस्याओं का निदान होता नहीं देख सेंटर में मौजूद लोगों ने कहा कि अगर हमें सुविधा नहीं मिलती है तो हम मीडिया को बुला कर इसकी सिकायत करेंगे मीडिया को हीमत है अंदर आने का अंदर आने का अंदर आने का इजाज़त नहीं है आप आएंगे तो हाथ तोर देंगे उसको नहीं आने देंगे अधाने के लिए पक्षावल यहीं मोटा वाला चावल मिलता है खाने के लिए पक्ष सरकार को लगातार घिर रहा है तो वहीं दूसरी तरफ सरकार के तरफ से सब कुछ ठीक ठाक होने का दावा किया जा रहा है लेकिन सरकार के अधिकारी ही जब सुविधाओं का रोना रोने लगें और अपने भीभागिये कमियों की गुछ सायाम लोगों पर उतारने लगें तो फिर इसे क्या कहा जा सकता है मामला संग्यान में आने के बाद बकसर डियम अमन समीर ने दोसी अधिकारी के खिलाफ करवाई किये जाने की बात कही लेकिन सवाल यह है कि अपनी कमियों को छुपाने के लिए मीडिया का हाथ पर तोड़ने की बात कहने वाले इस अधिकारी के खिलाब क्या कुछ करवाई होगी यह देखना भी दिल्चस्प होगा बहराल मामले को तूल पकड़ता देख केशट परखंड विकास पदाधिकारी प्रभातरंजन ने अपना एक बयान जारी करके सफाई दी है और कहा है कि कुछ लोगों द्वारा मुझे अभधर भासा बुला गया जिसके कारण में काफी नर्वस हो गया था और यही बज़ा है कि मीडिया बंधियों के बारे में अनाप सनाप बोल गया मेरी मन्सा मीडिया भाईयों को ऐसा बोलने की कतई नहीं थी मैं परखंड विकास पदाधिकारी केशट है आज उच विजयले केशट में पुरुन्टाइन सेंटर देखने के लिए उनके पुरुन्टाइन सेंटर में आवासी तेर बेक्तियों के सुविधा मोहिया कराने के लिए जाज करने गया वहाँ जाने के बाद जानकारी मिली कि जनेरेटर बंध है तो हमने पता किया तो जनेरेटर चाला के एक देर घंटा के लिए कही छला गया था हमने उससे बुलवाया और जनेरेटर चालू कर बाया पुछ लोगों का चावल पर सवाल था कि चावल खराब है अपकार के लोगों ने किया गया इस कारण से मैं काफी नर्वस हो गया और उनलों को समझाते बुजाते रहें फिर भी उन लोग नहीं मान रहे थे हला अंगामा करती है जा रहे थे और इसी बीच मैं नर्वस होने के कारण मीडिया बंदू के समद में कुछ गलत बोल गया इसकी लिए मुझे शमा प इसके लिए मैं चमा रागती है